आदिवासी समुदाय से, आदिवासी समाज से पहली बार कोई व्यक्तित्व भारत के सब सर्वोच्च आसन पर विराजमान होने जा रहा है। ये ऐतिहासिक पल है, क्योंकि वंचितों में भी सर्वाधिक वंचित वर्ग आदिवासी, उस वर्ग को देश के सबसे बड़े आसन पर स्थान मिलना मुझे लगता है भारत के इतिहास में दर्ज होने वाली कुछ बड़ी घटनाओं में से एक घटना होगी। ये महज चौदहवें राष्ट्रपति की, रामनाथ कोविंद के बाद पंद्रहवें राष्ट्रपति का निर्वाचन भर नहीं है। ये भारत के सामाजिक और लोक जीवन में एक क्रांतिकारी परिवर्तन है। उसके राजनीतिक अर्थ और फलितार्थ और निहितार्थ अलग-अलग होते हैं, लेकिन मैं सामाजिक पक्ष की अगर बात करूं तो ये पूरे देश के लिए गर्व का विषय है कि आदिवासी समाज की महिला भारत की राष्ट्रपति होने जा रही, draupadi murmu. ये लोकतंत्र की विशिष्टता और उसकी खूबसूरती का एक बड़ा प्रमाण है, भारत के जीवंत लोकतंत्र का एक बड़ा सबूत। अब इसका राजनीतिक परिदृश्य भी उतना ही महत्वपूर्ण है इस चुनाव का। 11 करोड़ के आसपास, लगभग साढ़े दस से 11 करोड़ के बीच में आदिवासी समाज की जनसंख्या है देश में। लगभग 100 सीटें ऐसी हैं लोकसभा की जिनको यह समाज प्रभावित करता है निर्वाचन में, चुनाव में, लोकसभा चुनाव में, कहीं कम कहीं ज्यादा। आधा दर्जन राज्य ऐसे हैं जहां इनकी आबादी का घनत्व है। तो स्वाभाविक है, जब इतिहास में पहली बार उनके वर्ग का, उनके वर्ग से, उनके समाज से कोई महिला राष्ट्रपति बनने जा रही है, तो उनमें चेतना होगी और जिस सोपान के जरिए, सीढ़ी के जरिए ये संभव हुआ, उस सीढ़ी और सोपान के साथ उनका जुड़ाव बढ़ेगा। तो राजनीतिक तौर पर भाजपा और आदिवासियों के बीच में और ज्यादा हेलमेल दिखाई देगा आने वाले समय में आपको, और यह हेलमेल 2024 के चुनाव को भी प्रभावित करेगा। और एक बात ध्यान रखिए, इसीलिए भारतीय जनता पार्टी ने draupadi murmu के निर्वाचन के बाद देश के लगभग एक लाख चालीस हजार या पचास हजार के आसपास ऐसे गांव हैं जहां आदिवासियों की आबादी है अच्छी, उन गांवों, एक एक गांव में उत्सव मनाने का ब्लूप्रिंट तैयार कर लिया है। अब गांव में उत्सव मनेगा draupadi murmu के सिंहासनारूढ़ होने का, तो उसका फायदा बीजेपी 24 में तो लेगी ना। एक पक्ष, और दूसरा पक्ष, इस चुनाव ने विपक्ष को, सरल भाषा में कहूं तो आप मान लीजिए विपक्ष के साथ तो खेला हो गया। जो कुछ ताकत थी राष्ट्रपति चुनाव से पहले, इस चुनाव में वो ताकत भी जाती रही। yashwantsinha को उतने वोट भी नहीं मिल रहे जितने वोट कागज पर उनको मिल जाने चाहिए थे, या कागज पर मिल रहे थे, बक्से में उतने वोट भी नहीं निकल रहे। इसका मतलब कि विपक्ष में अंतरात्मा की आवाज पर वोट देने वाले ज्यादा हैं। एनडीए का कुनबा राष्ट्रपति चुनाव में विस्तार पा गया है। मैं नहीं कहता कि ये लोग 24 में भाजपा के साथ अलायंस करके जाएंगे चुनाव में, नहीं, ऐसा मैं नहीं कह मान रहा अभी। लेकिन हां, यूपीए के साथ, कांग्रेस के साथ इनकी अदावत थोड़ी गहरी हो गई ना, इसीलिए मैं कहता हूं विपक्ष के साथ खेला हो गया। जगन रेड्डी, नवीन पटनायक, हेमंत सोरेन, कहां कहां देखिएगा, सब राष्ट्रपति चुनाव में draupadi murmu के पीछे खड़े हो गए। उद्धव ठाकरे, वो तो बिल्कुल अजब और गजब दोनों था उद्धव ठाकरे का फैसला। तो कुल मिला के आप देखिए तो विपक्ष का की पुरानी हवेली जो पहले से ही थोड़ी कमजोर थी, इस राष्ट्रपति चुनाव ने तो उसकी दीवारें हिला दी, दीवारें। भारतीय जनता पार्टी के सौजन्य से कलाम साहब राष्ट्रपति बने वाजपेयी जी के समय में, और मोदी जी के समय में रामनाथ कोविंद बने, जो इस वक्त राष्ट्रपति हैं, जिनका स्थान draupadi murmu जी लेंगी। लेकिन इन दोनों के चयन विजय के बाद, निर्वाचन के बाद भाजपा ने देश भर में कोई राष्ट्रव्यापी उल्लास पर्व नहीं मनाया। लेकिन इस बार भाजपा वो कर रही है, तो इसका कुछ तो अर्थ है ना। अन्यथा राष्ट्रपति का निर्वाचन हो गया, जीत गया, उस राष्ट्रपति की शपथ ले, मिठाई बट जाए, बात खत्म। नहीं, भाजपा देश के लाख डेढ़ लाख गांवों तक जाना चाहती है इस अवसर पर, यह बड़ा विषय है। बाकी सब राम कहानी तो हाँ, ये राजनीतिक लोग से जब चर्चा होगी तो आई जाएगी, लेकिन मैं इस बात को जानकर बड़ा हैरान कि हमने ऐसे ऐसे लोग चुन लिए लोकसभा और राज्यसभा में। क्या बीडीसी का मेंबर भी अपना वोट गलत नहीं डालता? वो जानता है वोट का खेल कितना गंभीर है, उसके कारण कुछ भी हो, लेकिन वोट तो वोट है, गंभीर है। यहां पंद्रह वोट बताया जा रहा है इनवैलिड हो गए। अब तो पानी भी बरस गया, गर्मी भी नहीं थी कि चलो दिमाग में गर्मी चढ़ गई। तिवारी जी, या अब ये इनवैलिड के पीछे भी कोई वैलिड खेल है, क्योंकि लड्डू की तस्वीर भी आ रही है बीच बीच में बनी हुई हमारे स्क्रीन पे। देखिए, भारत की राजनीति तो किताब से ज्यादा जमीन पर है। मैं ये तो मान सकता हूं कि जो आदिवासी बहुल इलाके में जिसको चुनाव लड़ना है वो ख्याल करेगा कि पार्टी कोई हो, हम मुर्मू के साथ खड़े होंगे, नहीं तो चुनाव में मुश्किल हो जाएगी। बस महिला पुरुष का भेद नहीं मित्र, ये सियासत है, बड़ी विचित्र चीज है। इसमें पिता पुत्र अलग हो जाते हैं, महिला पुरुष का अलग है भाई। जयंत सिन्हा को अपना भविष्य yashwantsinha के साथ नहीं दिख रहा ना। ये सियासत है मेरे दोस्त, इसमें कहा चाचा भतीजे में लठ चलता है, बाप बेटे में चलता है, हैं? देवरानी जिठानी में लठ चलता है। ये सब भारत के उदाहरण दे रहा हूं, बाहर के नहीं ना। ये तो और राजनीतिक लोगों को अच्छे से पता होगा। आ, डॉली जी को तो पत की पार्टी उस, इससे प्रसंगों से कई बार दो चार हुई है। वोट अरेंजमेंट को लेकर नरसिंह राव जी जब शपथ लिए थे, अमिताभ तिवारी के पास जरूर डाटा होगा, तो वो अल्पमत में थे और जब वो छोड़े सरकार तो बहुमत से भी पार चले गए थे। उनके पास ऐसा मंत्र आ गया क्या, तो उसमें दो तीन तरह से मुझे लगता है निगोशिएशन हो जाता है। डोली जी, एक हमारे पक्ष में वोट दो, ठीक, इसके एक अलग विधि है, इसका गुरुत्व तो अलग है, इसका वेटेज अलग है। कहीं रसमलाई है, कहीं बूंदी के लड्डू है, तो कहीं मोतीचूर है, तो कहीं गुलाब जामुन है, सबका अलग अलग है हिसाब। एक दूसरा, हम एब्सटेन कर जाएंगे जी, क्या? और तीसरा होता है कि एब्सटेन कर जाएंगे, और तीसरा होता है कि हम बटन गलत दबा देंगे, और अगर मोहर लग रही होगी तो मोहर दो चीजों के बीच में लगा देंगे। तीनों के लिए अलग अलग मिठाइयां हैं। शिवपाल जी ने कहा कि मोर्चा छोड़ो, यूपीए एनडीए छोड़ो। जिस आदमी ने नेताजी को कहा ये आईएसआई के एजेंट हैं मुलायम सिंह, बोले उसको वोट कैसे दे सकते हैं, वो सोने का हो जाए तो भी नहीं देंगे, और समाजवादी पार्टी ने उनको समर्थन कैसे दे दिया। ये मसला आगे चल के समाजवादी पार्टी के लिए संकट का कारण बनेगा, आपको ऐसा लगता है? आपका भी मामला मैंने बहुत पहले प्रेडिक्ट किया था, तब आप पता नहीं कौन सहयोगी थे आपके, उन्होंने हमसे कहा कि अमिताभ जी ऐसी है तो अभी कोई प्रेस विज्ञप्ति जारी नहीं हुई। तो मैंने कहा भाई जब प्रेस विज्ञप्ति जारी हो जाएगी तो मैं बोल, मेरे बोलने क्या फायदा, फिर मौन ही रहूंगा। अब तो सब स्पष्ट हो गया, अब कुछ बचा है
नहीं नहीं, पूरी तरीका हुआ है।
इस चुनाव में? अब तो आप कुछ बचा? अरे आप फिर कहाँ है, कहाँ पर्देदारी कर रहे हो? इधर इधर चद्दर खींच रहे हो, ये टांग खुल जा रही, उधर खींच रहे हो, वो वाली खुल जा रही, काय को ऐसा इतनी मेहनत कर रहे हो?
नहीं
ओम प्रकाश राजभर भाई अभी कह रहे थे कि हमने तो डाइवोर्स अप्लाई कर दिया, अब तलाक मिल जाए तो फिर दूसरा देखे, अभी तो मामला वैसे मतलब तलाक ऑफिशियली नहीं हुई, तो मामला तलाक तक पहुंच गया, अब कोई दिक्कत नहीं।
हम तो।
हाँ, उधर दूसरी तरफ जलेबी बनना शुरू भी हो गई है कि तलाक हो भैया आए तो नाश्ते में जलेबी और कचौड़ी। एक नारा क्वाइन किया मैंने अभी, अभी तो केवल झांकी है, पूरी पिक्चर बाकी है। क्या राष्ट्रपति चुनाव तो हो गया संपन्न, ठीक। इस चुनाव में किसी को, यशवंत भाई को, yashwantsinha जी को भी नहीं लग रहा हो, होगा अंदर से कि वो भी जीत सकते हैं, स्वाभाविक है। एवरीबॉडी नोज कि मुर्मू जी जीतेंगी, लेकिन इतने बड़े बहुमत से जीतेंगे और विपक्ष के तमाम बांध टूट जाएंगे जो 24 में विपक्ष की सेहत को नुकसान पहुंचाएंगे। विपक्ष मेरा मतलब सबसे बड़ी पार्टी होने के नाते कांग्रेस ही है उसके केंद्र में। ये स्थिति हो गई कि मतलब अपने पराये तो छोड़िए, अपने ही चले गए।
जो उद्धव ठाकरे, उद्धव ठाकरे बताइए,
आपकी आवाज़ में बहुत पा रही हूँ आप। जी।
जेडीएस ये तो निपट गया क्योंकि इसका परिणाम पहले से पता था, पहले दिन से कि बीजेपी का ये मुर्मू नहीं होती, कोई भी कैंडिडेट होता बीजेपी जिसको रखती वो चुनाव जीतता, ये तय था, इसमें कहीं कोई रहस्य रोमांच नहीं, ठीक। लेकिन जिस ढंग से बीजेपी ने एग्रेसिवली फील्डिंग की राष्ट्रपति चुनाव में, उसने 24 के चुनाव के लिए विपक्ष के लिए संकट पैदा कर दिया, ऐसा आप मानते हैं? तो अगर मैं इसको और सिंप्लीफाई करके सवाल रखूं सामने ताकि गांव देहात का आदमी भी समझ पाए, क्या yashwantsinha को कैंडिडेट बनाया विपक्ष ने, इस बात पर मुझे नहीं लगता कि एक लाख वोट भी पूरे देश में विपक्ष का बढ़े, टोटल देश भर में एक लाख वोट भी, मेरा अनुभव कहता है ऐसा नहीं हो पाएगा, ठीक। लेकिन draupadi murmu के खिलाफ आप रहे, इससे दस, साढ़े दस से ग्यारह करोड़ की आबादी में आपके खिलाफ एक मानस जरूर बन जाएगा। क्या ठीक बात है? अपोजिशन में कंस्ट्रक्टिव काम होना चाहिए। अमिताभ तिवारी कर मैं इसको और सरल करता हूं।
जी।
मन, मन मार के भी, अभी मैं सवाल आप पे आऊंगा, मन मार के भी कई बार साथ खड़ा होना पड़ता अगर लंबी सियासत करनी है तो, और दुकान बंद करनी है तो खुश रहिए। एक मैंने जानना ही चाह रहा हूं डोली शर्मा, ये मुझे बताइए कौन सा राज्य, कौन सा भूभाग भारत का ऐसा है जिसमें yashwantsinha के को कैंडिडेट बनाए जाने के, ये विपक्ष के या कांग्रेस के निर्णय के बाद दस बीस पचास हजार वोट भी बढ़ रहा, बढ़ सकता हो एक, लेकिन जब इलेक्शन मोड में देश आएगा तो ग्यारह करोड़ की आबादी में भाजपा ये बात कहेगी कि जब देश के इतिहास में पहली बार आदिवासियों से महि से राष्ट्रपति बनने की बात आई तो कांग्रेस yashwantsinha को ढूंढ लाई।
हम्म। जी। जी।
क्या करेंगे आप कांग्रेस? मैं समझना ही चाह रहा हूं, देश के इतिहास में पहली बार आदिवासी राष्ट्रपति बनने का रास्ता खुला, कांग्रेस उसके विरोध में रही, ठीक, वो yashwantsinha को ढूंढ के लाए। हालांकि yashwantsinha भी क्या, क्या कांग्रेस के बारे में राय रखते थे वो छोड़ दीजिए। अब इसको और उदाहरण से समझा दूं आपको ताकि आपको जवाब देने में आसानी हो, नहीं तो अभी आप कहेंगे ऐसा नहीं होगा वैसा नहीं, मैं वो प्रमाण रख देता हूं सामने, ठीक।
जी।
अ, कपिल सिब्बल नाम के व्यक्ति जो अब आपकी पार्टी छोड़ गए, पहले वो नूरे चश्म थे, आंखों के तारे थे, ठीक, गांधी परिवार मानता था कि बुद्धि कहीं किसी के पास गिरी होगी तो कपिल सिब्बल से गिरी होगी तो किसी को मिली होगी, ठीक।
हम्म। जी।
वो बिना बैठे ठाले वो पहुंच गए सुप्रीम कोर्ट। सुन लीजिए मेरी बात धैर्य से, आपके आगे भी काम आएगी चैनलों में।
जी।
और उन्होंने वहां सुप्रीम कोर्ट में कहा कि मिलॉर्ड 19 का चुनाव निपट जाने दीजिए, तब अयोध्या के मामले पर सुनवाई शुरू करिए। कोर्ट ने डांट के उनको भगा दिया, बोले चुनाव से हमसे क्या लेना देना।
हुँ।
वो एक इंसिडेंट ने कांग्रेस की लुटिया डुबो दी, पूरे देश में लुटिया डुबो दी, खत्म ही कर दिया कांग्रेस को।
हुँ।
सिर्फ एक ही बात भाजपा को बतानी पड़ी देश को, देश जान गया कि भैया ये कपिल सिब्बल को भेजा था कि राम मंदिर का मसला टाल दो। आप across the party line Congress की लुटिया डूब गई, चवालीस सीट तभी तो आई आई। आप लोग ऐसा बुद्धिमानी का, वो कहां से खोज के लाते हो, ये मैं समझना चाह रहा हूं। जैसे बैठे ठाले बोले आदिवासी के खिलाफ कैंडिडेट खड़ा करेंगे, राम मंदिर के खिलाफ कपिल सिब्बल को कहेंगे जाओ ऑटो करो और वहां पहुंचो सुप्रीम कोर्ट भाग के और जल्दी से बोल के आओ। ऐसा कौन कौन बताता आपको?
नहीं, लेकिन ये कांग्रेस थोड़ी गा नहीं,
तो मैं ये समझना चाह रहा हूं कौन सा मतलब ब्राह्मी खाते हैं, ब्राह्मी कहा जाए एक ऐसी और आयुर्वेदिक औषधि जिसे कहा जाता है दिमाग बढ़ाती है, है मेधा बढ़ाती है। क्या करते हैं आप लोग?
मैं फिर।
तो भाई तो संयुक्त डूबेंगे। हो गई हर घाट पर पूरी व्यवस्था, दुष्यंत जी ने लगा डोली जी, हो गई हर घाट पर पूरी व्यवस्था, शौक से डूबे जिसे है डूबना। क्या आपको यह खतरा दिख रहा है कि पहली बार हिस्ट्री में जो सबसे वंचित है वर्ग, उससे वंचित कोई नहीं आदिवासी से, उसकी आबादी भी 11 करोड़ है, 100 लोकसभा सीटों को प्रभावित करता है कम या ज्यादा, ठीक, आधा दर्जन राज्य उससे सीधे प्रभावित है घनत्व से आबादी के। उस वर्ग से पहली बार राष्ट्रपति बनने का रास्ता साफ हुआ और आप लोग yashwantsinha को ले आए, गुड फॉर नथिंग, जिनसे ना वोट बढ़ सकता है, ऐसी कोई संभावना तो यशवंत जी को भी नहीं होगी कि उनके खड़े होने से वोट बढ़ेगा उनके सहयोगियों का, नहीं। तो आप लोगों को ऐसा क्यों लगा कि नहीं यही तारक हैं, यशवंत जी का हाथ पकड़ के हम लोग भी तार तर जाएंगे? उससे पहले चार बड़े नाम मना कर चुके थे,
हम्म।
ये तो मजबूरी के दूल्हा थे। जब गुड्डू भी मना कर दिए, पप्पू भी मना कर दिए, मुकेश भी मना कर दिए, सुरेश भी मना कर दिए भावर डलवाने से, तो फिर बोले भाई ननकू पकड़ो, बोले चल बैठ जा घोड़े पे।
अब
इस टाइप का कुछ माहौल था नहीं। यशवंत जी की बात तो मुझे समझ आती है, उनका निर्णय बुद्धिमानी का था, लेकिन जिन्होंने उनको प्रायोजित किया मुझे उनकी आईक्यू पर सवाल खड़ा करने की स्थिति पैदा हो रही है, ये इस खराब है। आशीष पटेल ने, अरे, आशीष चतुर्वेदी ने कहा कि अगर ठीक से होमवर्क होता, स्ट्रेटेजी बनती तो शायद कांटे की लड़ाई होती। मैं इसके आगे बात करता हूं, मेरी बात को धैर्य से सुन, समझ लीजिएगा सुनील, फिर जवाब दीजिएगा। बिल्कुल सियासत का सवाल है। मान लीजिए एक प्रतिशत yashwantsinha जी जीत जाते राष्ट्रपति, ठीक, हालांकि ऐसा होता नहीं है, लेकिन मान लो एक प्रतिशत, क्या तो भी yashwantsinha की विजय कि उनके किसी भी समर्थन करने वाली पार्टी को दस वोट भी किसी बूथ पर नहीं बढ़वा सकती थी। वो तो राष्ट्रपति हो जाते, लेकिन सुभाषपा के दस वोट कहीं नहीं बढ़ते, या जो भी उनको सपोर्ट करते, समाजवादी या जो भी कांग्रेस। लेकिन फिर फिर अगर draupadi murmu हार भी जाती तो भी ग्यारह करोड़ की आबादी के निशाने पर yashwantsinha को जीत लड़ाने वाले दल रहते कि नहीं रहते? सुनील अर्कवंशी, ये किस दृष्टि से राजनीतिक फैसला है, मुझे समझाइए। ऐसे फैसले जो इतिहास में दर्ज हो जाए, सामान्य राष्ट्रपति के चुनाव तब होता जब भाजपा भी किसी सामान्य वर्ग के आदमी को चुनाव में उतार देती। क्या मान लीजिए महेश जेठमलानी भाजपा के उम्मीदवार होते तो yashwantsinha होते, ठीक है, उससे वोट का ध्रुवीकरण नहीं होता। लेकिन मैं फिर दोहरा यही सवाल खड़ा करूंगा, draupadi murmu भारत के एक सामाजिक वर्ग की पहली ऐसी कैंडिडेट थी जो राष्ट्रपति भवन जा जाने के लिए निकली। कांग्रेस को समझ नहीं आया, ग्यारह करोड़ की आबादी पचहत्तर साल से वंचित, उस तक ही मैसेज कैसे रिसीव होगा, कैसे वो लेगी? और जब वो आपका ट्रेडिशनल वोट बैंक रहा कभी आदिवासी, इसीलिए मैंने कहा कांग्रेस को देख के मुझे लगता है मुमुक्ष आश्रम में संन्यास ले लिया कांग्रेस ने। ऐसा तो मतलब कोई वर्षों से संन्यास लिए हो दंडी स्वामी वो ही बोल सकता। कांग्रेस उस भाव में अब पहुंच गई है, बोले छोड़िए जी, कोई हारता है कोई जीतता है, राधे राधे, बोलो सत्यनारायण स्वामी की जय। ऐसा भाव आ जाए कांग्रेस को तो मैं सोचता हूं फिर राजनीति से हट जाना चाहिए, फिर गांधी जी की सलाह पर चलिए, समाज सेवा में रहिए। जब राजनीतिक पार्टी का ऐसा ऐसा भाव आ जाए कि अरे कोई जीतेगा कोई हारेगा, चुनाव को चुनाव के तौर पे लो, बाकी ठीक है, तो फिर एनजीओ ज्यादा बेहतर ऑप्शन है आज के टाइम में। अभी अमिताभ तिवारी जी बता रहे थे कि रामनाथ कोविंद जी का बाकी तो छोड़ दीजिए कि एक दलित एस्पिरेशन, दलित चेतना, वो सब तो है ही, लेकिन भाजपा उनको प्रेसिडेंट बनाने के बाद भाजपा को दस प्रतिशत दलित वोट अतिरिक्त मिले।
अतिरिक्त, ठीक, यानी भाजपा को दलित वोट में 10 प्रतिशत का इन्हांसमेंट रामनाथ कोविंद जी ने करा दिया, बात बहुत बड़ी बात, ठीक। अभी भाजपा के पास ट्राइबल वोट का, आदिवासी वोट का अड़तीस परसेंट शेयर क्या? अगर draupadi murmu, क्योंकि दलित तो पहली बार राष्ट्रपति नहीं हो रहा था भारत का कोविड के जरिए, लेकिन ये तो पहली बार हो रही हैं आदिवासी, तो आपके भी दिमाग में यही है कि भाई पांचों उंगली घी में और सर कढ़ाई में, बोले दस बारह पंद्रह परसेंट भी आदिवासी और ज्यादा चैनलाइज हो गया, मोबिलाइज हो गया, तो लगभग आधा दर्जन राज्यों में जय जय हो जाएगी। एक प्रश्न खड़ा होता है, दो महिलाएं, एक प्रतिभा देवी सिंह जी पाटिल और एक द्रौपदी जी। प्रतिभा देवी सिंह पाटिल का पॉलिटिकल मैसेज उतना बड़ा नहीं था, ऐसा मुझे लगता है, जितना बड़ा राजनीतिक संदेश draupadi murmu का है। उपराष्ट्रपति का चुनाव में इतना राष्ट्रपति के चुनाव की तरह भी सेंसेशन नहीं है, वहां तो नंबर केवल चूंकि पार्लियामेंट से ही वोट होना है, लोकसभा राज्यसभा, तो तो क्लियर है ही कि धन जगदीप धनखड़ राष्ट्र उपराष्ट्रपति हो जाएंगे। मैं ग्राउंड पॉलिटिक्स की अगर की दृष्टि से अगर देखूं तो अमिताभ तिवारी करेक्ट कर देंगे अगर मैं कुछ कम भूल रहा हूँ, चरण सिंह जी और देवीलाल जी के बाद शायद कोई जाट उपराष्ट्रपति जैसे बड़े पद पर पहुंचेगा, उतने बड़े पदों पर। मंत्री और गवर्नर तो रहे जाट नेता बहुत सारे, हम्म मुख्यमंत्री रहे, लेकिन राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री वहां तक नहीं। उनके विरुद्ध मार्गरेट अल्वा, हम्म ये तो सोच समझ के फैसला लिया होगा आप लोगों ने, कांग्रेस ने। इसका थोड़ा सा बताइए, नरेशन क्या है, कांग्रेस क्या सोचती है कि मार्गरेट अल्वा वर्सेस धनखड़ कैसे जमीन उत्तर प्रदेश में, बिहार में, राजस्थान में, हरियाणा में कांग्रेस मैसेजिंग करेगी? भाई वो बहुत आमूल चूल परिवर्तन और कपाल भाती प्रतिदिन सुबह करने की जरूरत है कांग्रेस को, और साथ में जलनेति भी करे, इधर से पानी डालो इधर से निकालो, तब जाके मुझे लग रहा है सब खुलेगा। कैसी कैसी है, मतलब किस लोक में विचरण करते हैं आप लोग? ये भारत की राजनीति इस पे चलती है, ऐसे चलती है।
ऐसे तो कथा भी नहीं होती, राजनीति कैसे चलेगी? उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा और बाकी और जगह होगा, मतलब इनमें तो जाटों का अच्छा घनत्व है। मुझसे परसों एक जाट मित्र कह रहे थे, कह रहे थे भाई साहब चरण चौधरी साहब और देवीलाल जी के बाद धनखड़ साहब हैं। तो एक जो कास्ट का प्राइड होता है, जो गर्व होता है, वो वोट में फायदा देता है। ममता जी ने कहा, हालांकि इस बात का अंदेशा मुझे तब से ही था जब दार्जिलिंग में एक गुमनाम से होटल में चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी, धनखड़ साहब और हेमंत विश्व शर्मा बैठे थे। मैं सभी समझ गया था कि कुछ हो रहा है। ममता जी ने कहा और उपराष्ट्रपति के चुनाव में हमारी पार्टी हिस्सा वोटिंग में हिस्सा नहीं लेगी। कांग्रेस और टीएमसी के रिश्तों में टीएमसी बड़ा भाई हो गई और उसने कांग्रेस को जबरन छोटा भाई में तब्दील कर दिया। ये एक बड़ा डेवलपमेंट है। अगर ममता बनर्जी जगदीप धनखड़ से मिलती हैं, हेमंत विश्व शर्मा बीच में पड़ते हैं और एक राय बनती है और उसके बाद उनका ये निर्णय आ जाता है कि हम उपराष्ट्रपति के चुनाव में वोट ही नहीं करेंगे। बताइए, पहले ही हार रही थी मार्गरेट अल्वा नंबर में और अब ये भी अलग होगा तो फिर क्या करेंगे अल्वा जी? आप लोग कितना जोर लगाओगे? आशीष चतुर्वेदी जी, आपके पास तो वैसे सांसद नहीं। एक मसला और भी आएगा आशीष बाबू, हैं? जब आप उपराष्ट्रपति में जाट जगदीप धनखड़ का के खिलाफ वोट करेंगे मार्गरेट अल्वा के लिए, तो अल्वा जी के वोट के पक्ष में वोट करने ना करने से वोट तो आपको एक भी नहीं मिलता, लेकिन धनखड़ के खिलाफ वोट करने से आपके वोट कट जाएंगे गाजियाबाद से लेकर सहारनपुर तक और उधर आप मथुरा तक। ये बात समझ रहे हैं ना? तेईस लोकसभा की सीटें प्रभावित करते हैं जाट उत्तर प्रदेश में। विपक्ष की पार्टी तो बड़ी है लेकिन उससे कोई लाभ नहीं होना ना। मान लीजिए आप मार्गरेट अल्वा को तीन दफा चुनाव लड़ा दो तब भी जिता तो नहीं लेंगी। पार्टी बड़ी छोटी का क्या मतलब, नंबर है तो खेल ठीक है, नहीं तो खेल ठीक नहीं। डोली जी
जी,
बार बार छत से कूदना कोई समझदारी थोड़ी ना होती है। अगर हम उतने एक्सपर्ट हैं कि कूद के खड़े हो जाएंगे तो कूदें, अन्यथा तो फिर व्हील चेयर पे आ जाना पड़ता। भाई आप लोग क्या एक अलग ऐसा विंग खोल दिए हो कि भाई देश भर में दूरबीन लेके घूमते रहो और इस टाइप का आदमी खोजते रहो जिसको खड़े करें तो एक तीर से कई निशाने हो जाएं। नहीं, आज लोग चौंक गए, चौंक गए, बोले draupadi murmu, अच्छा फिर उपराष्ट्रपति में जाने कितनों की शेरवानी सिलवा दी आपने क्या?
अमिताभ
बाद में पता लगा कि धनखड़ अंकल नहीं, यानी कितने भाईजान शेरवानी सिलवा लिए इसी चक्कर में कि इशारा है बोल शायद हो ही जाए। मुझसे कांग्रेस के एक बड़े नेता ने कहा अनौपचारिक बातचीत में, राष्ट्रपति चुनाव पर चर्चा हुई, उन्होंने कहा कि अमिताभ जी मुझे लगता है अगर किसी मुस्लिम कैंडिडेट पर दांव लगाती कांग्रेस, हारते तब भी, लेकिन मैसेजिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से उनका कहना था yashwantsinha से फॉर बेटर होता वो ऑप्शन। क्या ये ज्यादा बेहतर होता कि जो जैसा अमिताभ तिवारी ने भी कहा कि भाई आप ओबीसी को ऑप्ट कर सकते थे, चुन सकते थे, आप अल्पसंख्यक में से चुन सकते थे, एक जगह तो खूंटा गड़ता आपका। डॉली जी के ऐसा तो नहीं कि यशवंत जी के अच्छी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने, अंग्रेजी के शब्दों को धारदार ढंग से बोल पाने, ऐसी क्षमताओं को दिमाग में रख के कैंडिडेट बना दिया हो गफलत में, क्योंकि इसमें इन सब चीजों का कोई फर्क नहीं। आप पांच दिन तक लगातार बोलते रहिए राष्ट्रपति चुनाव में तो भी एक वोट दाएं से बाएं नहीं होगा। उपराष्ट्रपति के चुनाव में छह महीने बोलते रहिए, पूरे चौमासे भर बोलते रहिए, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते रहिए, एक वोट दाएं बाएं नहीं होता। सबको पता है कि क्या पॉलिटिकल इक्वेशन है, वहां वोट जाना है। तो yashwantsinha को लेके आप लोग रीझे कहां, क्या मसला था? ये कल पहले आईएएस रहे, उसके चलते आप लोग थोड़ा औरा में थे, इनके प्रभाव में थे, क्या था? या यही बात जो हो शबनम जी कह रही कि केवल यही देखा कि भाई मोदी को ये भरपेट अच्छे से लपेट लेंगे, डॉली डॉली जी, तो ये मन में होता कि चलो हम ना लपेट पाए, लेकिन अब ऐसा मैदान में पहलवान उतारेंगे जो लपेट लेगा। मार्गरेट अल्वा जी की मां भी कांग्रेस में थी और इंदिरा जी की करीबी थी। उन्होंने 69 में शायद, अगर मैं सही याद कर पा रहा हूं, वो चाहती थी कि मुझे उपराष्ट्रपति बनाया जाए कैंडिडेट, कांग्रेस ने नहीं बनाया तो उन्होंने कांग्रेस छोड़ दी थी, तो वो ना हो पाई, चलो उनकी बेटी हो गई अल्वा जी। लेकिन राजनीतिक चौसर इतनी सरल नहीं जिस ढंग से कांग्रेस का मौजूदा नेतृत्व उसको खेलने की कोशिश करता है। कांग्रेस के मौजूदा नेतृत्व को यही पता नहीं कि मोहसिना किदवई और जियाउर रहमान अंसारी में पॉलिटिकल अंतर क्या है। आज के नेतृत्व को नहीं पता होगा, वो कहेंगे बोथ आर मुस्लिम्स। अमिताभ जी क्या अंतर है? ये इंदिरा गांधी को पता था कि जियाउर रहमान अंसारी पसमानदा मुसलमान है और 75% आबादी मुसलमानों में पसमानदा की है। ये इंदिरा जी जानती थी, इसलिए वो जियाउर रहमान अंसारी को मंत्री बना के लाई केंद्र में। आज के लोगों से पूछोगे वो कॉफी पीते हुए अंग्रेजी में बता देंगे no no what's the problem, both are Muslims, no, पता ही नहीं एबीसीडी क्या है।
सिन्हा जी ने ऐसा कौन सा आ, मतलब लोकनायक जयप्रकाश जैसा औरा प्राप्त कर लिया कि उनके पीछे कोई चल देगा? बताओ। नहीं ना, कमाए खाए आइए रहे अपना बात में देख काम किए, ठीक है। और उस आदमी के लिए आपने किसका विरोध ले लिया? ग्यारह करोड़ की आबादी का। और जब आप ये मानते हो कि बीजेपी हमसे ज्यादा अच्छा प्रचार फैला देती है, तो शबनम पांडे कल से चना मुरमुरा और गुड़ लेके क्यों नहीं निकल जाएंगी जंगल जंगल ये बताने के लिए कि देखो आपके आदमी को रोकने के लिए कांग्रेस ने ये किया, राम मंदिर रोकने के लिए कांग्रेस ने कपिल सिब्बल को आगे किया। इस तर्क, इस धारणा से कांग्रेस का इतना नुकसान हुआ जीवन में कभी नहीं हुआ होगा। फिर भी कांग्रेस को समझ नहीं आती। ममता बनर्जी तब बहुत शार्प अंदाज में पत्ते चल रही हैं। yashwantsinha को ढूंढ के वो लाई, लेकिन yashwantsinha का जब अनाउंसमेंट हुआ तो उनकी पार्टी से कोई नहीं आया। yashwantsinha ने कहा कि मैं कोलकाता आना चाहती हूं, उन्होंने नो दादा वहीं रहो, वहीं से करो जो करना, इधर नहीं आना, इधर नहीं आने का, इधर ओल सब बढ़िया है, इधर नहीं। धनखड़ जी का जब हुआ तो वो गई नहीं, क्या नहीं ये अल्वा जी का हुआ तो वो अलग ही खड़ी हो गई। धनखड़ जी के साथ दार्जिलिंग में मुलाकात हुई उनकी। राष्ट्रपति चुनाव तो निपट गया, लेकिन हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, इन राज्यों में उपराष्ट्रपति का चुनाव बहुत बड़ी भूमिका अदा करेगा। राजस्थान में चुनाव है अभी, वहां दो ही जातियां डोमिनेट करती हैं पॉलिटिक्स को, राजपूत और जाट। जाटों से जाके पूछिए, वो कह रहे हैं भैया जब बड़े चौधरी साहब और देवीलाल जी के बाद अब धनखड़ जी हैं, face of the Jat pride. अब उनके विरुद्ध आप मार्गरेट जी को लाए। हम मार्गरेट जी के व्यक्तिगत उस पर नहीं कहते क्षमता पर, लेकिन मार्गरेट अल्वा को उत्तर प्रदेश में आप कहां किस अवसर पर चलाओगे, क्या करेंगे? अकबरपुर में वोट दिलाएंगी वो, मथुरा में दिलाएंगी, कहां फॉलोइंग है उनकी? यह बात कम से कम ओम प्रकाश राजभर बेहतर समझते हैं और उनसे, जो बड़ी पार्टियों के लोग नहीं समझ रहे। मायावती जी नासमझ थी, उनके पास कोई बहुत वोट नहीं था राष्ट्रपति के चुनाव में करने के लिए, उनका भी सब लुटपिट गया, लेकिन फिर भी जितना था उन्होंने पहले दिन घोषणा कर दी draupadi murmu। वो जानती थी कि दलित और आदिवासी के क्लेश में हमको नहीं फंसना, वर्ग का विरोध हो जाएगा, वर्ग का, क्लास का विरोध हो जाएगा। इसलिए मायावती ने अपने को अलग कर लिया। वो जानते थे yashwantsinha को ढोने से कोई लाभ भी नहीं, क्या मिलेगा? नगरपालिका की एक सभासद की सीट भी नहीं जीत सकते हम। फिर ये बुनियादी मसले हैं। और इस राजनीतिक व्याख्या के अतिरिक्त मैं एक बात कहूंगा जिससे मेरा मन खुश है, इसलिए नहीं कि भाजपा का कैंडिडेट या एनडीए या यूपीए नहीं, ये भारत के लिए गर्व का क्षण है। आदिवासी परिवार की बेटी जो झोपड़ी में जन्मी, संघर्ष करके आगे बढ़ी, वो भारत के सबसे बड़े आसन पर विराजमान होगी। ये भारत के लोकतांत्रिक इतिहास के माथे पर कुमकुम का तिलक है, रोली चंदन का तिलक है। अद्भुत बात है। क्या नारायणन साहब बने तब भी अद्भुत बदलाव था। बाद में एपीजे कलाम साहब बने, वो भी बड़ा प्रयोग था। रामनाथ जी आया, बड़ा प्रयोग था। लेकिन मैं कहूंगा इन सबसे बड़ा प्रयोग है भारत के अब तक के इतिहास में, right from Rajendra Babu to Kovind, Draupadi Murmu. आज भारत की सामाजिक समरसता की का एक साइकिल पूरा होगा। हमने सिख प्रधानमंत्री दिया, हमने मुस्लिम राष्ट्रपति दिया, हमने दलित राष्ट्रपति दिया। ये पहले एक बड़ा वर्ग छूट रहा था, वह सच में वंचित था। उस वंचित वर्ग की प्रतिमा को उठा के जिसका नाम draupadi murmu है, आज भारत ने अपने कंधे पर बैठाकर उस मूर्ति को राष्ट्रपति भवन में प्रतिष्ठापित करने का काम किया है। ये गेम चेंजर है, है नहीं है, ये एक घंटा डिस्कस कर ही लिया, वो पॉलिटिक्स की बात है। लेकिन ये समाज में बड़े परिवर्तन का वाहक होगा और draupadi murmu का चयन, निर्वाचन भारत के इतिहास की कुछ बड़ी घटनाओं में लिखा जाएगा। मायावती जी जब उत्तर प्रदेश की पहली बार मुख्यमंत्री बनी थी तो नरसिंह राव जी प्रधानमंत्री थे और वो अमेरिका में थे। अमेरिका में उनसे रिपोर्टर्स ने पूछा, तो मुझे याद है एक लाइन की टिप्पणी की थी राव साहब ने, उन्होंने कहा था ये भारत के लोकतंत्र का चमत्कार है। मैं उसी बात को फिर दोहराऊंगा, draupadi murmu का राष्ट्रपति भवन में विराजित होना भारत के लोकतंत्र की शक्ति और उसका चमत्कार है, उसको प्रणाम।